आप देख रहे हैं समाचार एजेंसी अफ इंडिया में साइन नियूट नवरात्र का आठवां दिन माता दुर्गा के महागौरी स्वरूप की अराधना का दिन भक्तों के कष्टों को हर लेती है जगत जनी माता दुर्गा के महागौरी स्वरूप वाली देवी आप देख सुन और पग रहे हैं समाचार एजेंसी ओफ इंडिया की साइन यूज के धर्म प्रभाग में विभिन जानकारियों के संबंध में नवरात्र के आठवे दिन जगत जनी माता दुर्गा के आठवे अर्थात महागौरी स्वरूप का पूजन किया जाता है माता महागौरी का तेज देखते ही बनता है इनका वरन पूर्मतह गौर है इस गौर्ता की उपमा शंक चंद्र और कुंद के फूल से दी गई है इनकी आयू आठ वर्ष की मानी गई है अश्टवर्ष भवेद गौरी इनके समस्त वस्त्र एवं आभूशन आदी भी श्वेथ है अगर आप जगत जन्मी माता दुर्गा की अराधना करते है और अगर आप माता दुर्गा जी के भक्त है तो कमेंट बाक्स में जै भवानी जै दुर्गा अत्वा जै काली माता ल शूल है उपर वाले बाए हाथ में डमरू और नीचे के बाए हाथ में वर मुद्रा है इनकी मुद्रा अत्यंत शांत है यही महागौरी देवताओं की प्रार्थना पर हिमाले की श्रिंखला में शाकंभरी के नाम से प्रकट हुई थी अब जानिये माता महागौरी की कथा देवी भागवत पुरान के अनुसार देवी पारवती अपनी तपस्या के दोरान केवल कंद मूल फल और पत्तों का आहार करती थी बाद में माता केवल वाई पीकर ही तब करना आरंभ कर दिया था तपस्या से माता पारवती को महान गौरफ राप्थ हुआ है और इससे उन माता की तपस्या से प्रसंद होकर भगवान शिव ने उनको गंगा में स्नान करने के लिए कहा जिस समय माता पारवती गंगा में स्नान करने गई तब देवी का एक स्वरूप श्याम वरंग के साथ प्रकट हुई जो कौशिकी कहलाई और एक स्वरूप उज्यवल चंदर के समान प्रकट हुआ जो महागौरी कहलाई मागौरी अपने हर भक्त का कल्यान करती है और उनको सभी समस्याओं से मुक्ति दिलाती है मागौरी ने देवी पार्वती रूप में भग्वान शिव को पती रूप में प्राप्त करने के लिए कठोर तपस्या की थी एक बार भग्वान भोले नात में पार्वती जी को देख कर कुछ कह देते है जिससे देवी के मन का आहत होता है और पार्वती जी तपस्या में लीन हो जाती है इस प्रकार वशों तक कठोर तपस्या करने पर जब पार्वती नहीं आती तो पार्वती को खोजते हुए भगवान शिव उनके पास पहुचते है वहाँ पहुचे तो वहाँ पार्वती को देखकर आश्चरे चकित रह जाते है पार्वती जी का रंग अत्यंत ओजपूर्ण होता है उनकी छटा चांदनी के सामन श्वेत और कुंद के फूल के समान धवल दिखाई परती है उनके वस्त्र और आभूशन से प्रसंद होकर देवी उमा को गौर वरंग का वर्दान देते है वहीं एक कथा अनुसार भगवान शिव को पती रूप में पाने के लिए देवी ने कठो तपस्या की थी जिससे इनका शरीर काला पर जाता है देवी की तपस्या से प्रसंद होकर भगवान इनहीं स्वीकार करते है और शिव जी इनके शरीर को गंगा जलसिद होते है तब देवी विद्यूत के समान अत्यंत कांतिमान गौर वरंग की हो जाती है तथा तभी से इनका नाम गौरी पड़ महागौरी रूप में देवी करू नामे, स्नेह में, शांत और मृदुल दिखती है देवी के इस रूप की प्रार्थना करते हुए देव और रिशिगन कहते है सर्व मंगल मंगले, शिवे सर्वार्थ साधी के, शरने त्रंब के गौरी नारायनी नमोस्तुते डौट, माता महागौरी जी से संबंधित एक अन्ने कथा भी प्रचलित है इसके जिसके अनुसार, एक सिंग काफी भूखा था वह भोजन की तलाश में वहाँ पहुचा जहां देवी उमा तपस्या कर रही होती है देवी को देख कर सिंग की भूख बढ़ गई परंतु वह देवी के तपस्या से उठने का इंतजार करते हुए वही बैठ गए इस इंतजार में वह काफी कमजोर हो गए देवी जब तपसे उठी तो सिंग की दशा देख कर उन्हें उस पर बहुत दया आती है और मा उसे अपना सवारी बना लेती है क्योंकि एक प्रकार से उसने भी तपस्या की थी इसलिए देवी गौरी का वाहन बैल और सिंग दोनों ही है इसके अलावा एक अन्ने कथा के अनुसार दुर्गम दानव के अत्याचारों से संतप्त जब देवता भगवती शाकंभरी की शरन में आये तब माता ने क्योंकि को मुग्द करने वाले महागौरी रूप का प्रादुर्भाव किये यही माता महागौरी आसन लगाकर शिवालिक परवत के शिखर पर विराजमान हुई और शाकंभरी देवी के नाम से उप्त परवत पर उनका मंदर बना हुआ है यह वही स्थान है जहां देवी शाकंभरी में महागौरी का रूप धारंकियत जानते हैं माता महागौरी की पूजन विधी अश्टमी के दिन महिलाए अपने सुहाग के लिए देवी मा को चुमरी भेंड करती है देवी गौरी की पूजा का विधान भी पूर्ववत है अर्थाग जिस प्रकार सप्तमी तिथी तक आपने मा की पूजा की है उसी प्रकार अश्टमी के दिन भी प्रतेक दिन की तरह देवी की पंचोप चार सहित पूजा करते है माता महागौरी के पूजन अर्चन, अराधना का महित्व जानिये मा महागौरी का ध्यान, स्मरन, पूजन अराधना भक्तों के लिए सर्वविद कल्यानकारी है भक्तों को सदैव इनका ध्यान करना चाहिए इनकी कृपा से अलौकिक सिध्यों की प्राप्ति होती है मन को अन्ने भाव से एकनिष्ट कर मनुश्य को सदैव इनके ही पादारविंदों का ध्यान करना चाहिए मा महागौरी भक्तों का कष्ट अवश्य ही दूर करती है इसकी उपासना से अर्टजनों के असंभव कारे भी संभव हो जाते है आथ इसके चर्नों की शरन पाने के लिए हमें सर्वविद प्रेतन करना चाहिए जानिये मा महागौरा को कौन सा भोग है प्रिये माता महागौरी को नारियल से बनी मिठाईयों का भोग लगाया जाता है इसके अलावा माता को हलवे और काले चने का भोग भी लगाना चाही महागौरी के पूजन से सभी मोदेविया प्रसंद होती है जानिये किस तरह किया था माता महागौरी निवरत जानकार विद्वान बताते है कि शिव पुरान के अनुसार महागौरी को आच साल की उम्र में ही अपने पूर्व जन की घटनाओं का आभास होने लगया था उन्होंने इसी उम्र से ही भगवान शिव को अपना पती मान लिया था और शिव को पती रूप में पाने के लिए तपस्या भी शुरू कर दी थी इसलिए अश्टनी तिथी को महागौरी के पूजन का विधान है इस दिन दुर्गा सब्तश्टी के मधिन चरित्र का पाठ करना विशेश फलदाई होता है जो लोग नो दिन का वरत मही रख पाते है वे पहले और आठवे दिन का वरत कर पूरे नो दिन का फलप्राप्त करते है माता महागौरी की उपासना का तरीका जानिए पुरानों में मा महागौरी की महीमा का प्रचुर आख्यान किया गया है ये मनुशे की वृत्यों को सत्य की ओर प्रेरित करके असत्य का विनाश करती है हमें प्रपत्ति भाव से सदैव इनका शर्नागत बनना चाहिए माता महागोरी की उपासना के लिए सुबह जल्दी उठकर सनान आदी से निवरित होने के बाद साफ स्वच वस्त्र धारं करे माता महागोरी की प्रतिमा को गंगाजल या शुद्ध जल से सनान कराए माता महागोरी को सफेद रंग के वस्त्र अर्पित करे धार्मिक मानितां के अनुसार मा को सफेद रंग पसंद है माता को सनान कराने के बाद सफेद पुश्प अर्पित करे माता को रोली कुम-कुम लगाए माता को मिश्ठान, पंच मेवा, फल अर्पित करे माता महागौरी को काले चने का भोग अवश्य लगाए माता महागौरी का अधिक से अधिक ध्यान करे इसके उपरांत माता की आरती भी करे अश्टनी के दिन कन्या पूजन का भी विशेश महित्व होता है इस दिन कन्या पूजन भी करे जानिये मा महागौरी का प्रिये पुष्प क्या है मां का प्रिय पुष्प रात की रानी है इनका राहु ग्रह पर आधिपत्य है यही कारण है कि राहु दोष से मुक्ति पाने के लिए मां महागौरी की पूजा की जाती है अब जानते है माता के मंत्र के बारे में या देवी सर्वभूग तेशु मां गौरी रूपे इनसंस्थिता नमस्तसिये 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 नमो नमः इसका अर्थ होता है कि हे मां सर्वत्र विराजमान और मां गौरी के रूप में प्रसिध धंबे आपको मेरा बार-बार प्रनाम है हे मा, मुझे सुक समरिधी प्रदान करो अगर आप जगत जमी माता दुरगा की अराधना करते है और अगर आप माता दुरगा जी के भक्त है तो कमेंट बाक्स में जै भवानी, जै दुरगा अत्वा, जै काली माता लिखना न भूली यहां बताए गए उपाई, लाब, सलाह और कथन आदी सिर्फ माननिता और जानकारियों पर आधारित है यहां यह बताना जरूरी है कि किसी भी माननिता या जानकारी की समाचार एजेंसी ओफ इंडिया के द्वारा पुष्टी नहीं की जाती है यहां दी गई जानकारी में नहीत जानकारी विभिन माधिमों, जोतिशियों, पंचांग, प्रवचनों, माननिताओं, धर्मग्रंथों, दंतक्थाओं, किन्व दंतियों आधी से संग्रहित की गई है आपसे अनुरोध है कि इस वीडियो या आलेक को अंतिम सत्य अत्वा दावान माने एवन अपनी विवे का उप्योग करे समाचार एजेंसी ओफ इंडिया पूरी तरह से अंध विश्वास के खिलाफ है किसी भी जानकारी या माननेता को अमल में लाने से पहले संबंधित विशेशिगे से सलाह ले अगर आपको समाचार एजेंसी ओफ इंडिया में खबरे आदी पसंदा रही हो तो आप इसे लाइक, शेयर वा सब्सक्राइब अवश्य करे हम नई जानकारी लेकर फिर हाजर होंगे तब तक के लिए इजाज़त दीजिए जय हिंद झाल झाल झाल